इस वीडियो में मैं चैनलिंग सॉन्ग और उसी के साथ में DM की energy भी और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ें जो हमारे इस लाइफ में बहुत ज़रूरी है, वो मैं बताने वाली हूँ। इस जर्नी में जो ज़रूरी है, क्योंकि सबको तो मैं सबसे पहले तो welcome करती हूँ सभी को। RadhaKrishna universe my soul purpose channel में सबका स्वागत है। मैं आप सबको बताना चाह रही हूँ कि एक्चुअली ऐसी चीज़ें जो हम लोगों को इस लाइफ में, इस जर्नी में कुछ चीज़ें हम निगलेक्ट कर देते हैं। कई बार पता होकर भी कि नेगेटिव थॉट्स नहीं आने चाहिए, फिर भी वो आ ही जाते हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि नेगेटिव थॉट्स को बंद करना पूरी तरह से थॉट ही नहीं आए ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। लेकिन नेगेटिव थॉट्स जब आते हैं उसको पॉजिटिव चेंज करने के लिए हमें ट्राई करते रहना है। कई बार क्या होता है कि ऐसे लोगों से हम कांटेक्ट में होते हैं जिसके वजह से हम लोग उनकी energy पिक करते हैं और हम लोगों को लगता है कि ये हमारी energy है, वो मैंने आपको पहले भी बताया है, लेकिन फिर भी हम ये गलतियाँ करते हैं जिसके वजह से हमारे लाइफ में स्ट्रगल और प्रॉब्लम्स आने लगती है। लेकिन कई बार हमने ये भी बताया है कि हमें प्रेजेंट में रहना है और फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोच के प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करना है। फिर भी यही चीज़ें हो रही हैं, इस बीच में यही चीज़ें हो रही हैं कि हम प्रेजेंट में भी फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोच सोच के दिमाग ख़राब कर रहे हैं। और ये चीज़ें, ये energy ऐसी कुछ चल रही है तो DM की भी energy ऐसी चल रही है, तो DM भी यही energy को पिक करती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है। मुझे मुझे जो समझ में आ रहा है काफ़ी DM ये energy ज़रूर पिक कर रही होंगी कि फ्यूचर में क्या होगा, फ्यूचर में क्या होगा, ये तो नहीं हो जाएगा, वो तो नहीं हो जाएगा करके एक भय, एक टेंशन, एक अनवांटेड चीज़ें क्रिएट हो रही है। बट universe का मैसेज मैंने जब ये पूछा universe से आ, कि ऐसा तो हमें सबको पता होता है बट क्या करना चाहिए, तो उसका आंसर मुझे जो universe की तरफ से मिला वो मैं आपको बता देती हूँ। universe ये कह रहे हैं आप सबसे और मुझसे भी और आपसे भी कि देखो प्रेजेंट में रहना है सबको, सबको पता है प्रेजेंट में रहना है, फ्यूचर के dream ज़रूर देखो और उस फ्यूचर के dream को जब हम देखते हैं तो वो भी प्रेजेंट में महसूस करना है, क्योंकि everything is possible in this journey. मैं इस जर्नी में आपके वो सारे सपने पूरे करने के लिए तैयार हूँ, बट आप अलाउ तो करो, आप अलाउ तो करो, अपनी दिल की बात एक्सप्रेस तो करो, खुद के साथ में भी एक्सप्रेस करो, अपने पार्टनर को भी एक्सप्रेस करो और अपने universe को भी एक्सप्रेस करो। मुझे बताओ, universe का मैसेज यहाँ पे मिल रहा है मुझे, जो मैं आप लोगों को बताना है बहुत ज़रूरी, तो इसीलिए मैं बता रही हूँ कि एक्सप्रेस किए बिना हम नहीं बोल सकते।
कि हम सब कुछ आसानी से सारी चीज़ें मिल जाए। universe को भी हम लव एक्सप्रेस करें हमेशा, तो हम लव एक्सप्रेस करते हैं। मैंने कई बार बताया आप लोगों को कि universe I love you so much, universe I love you so much, हम एक्सप्रेस करना चाहिए universe को भी अपना, मतलब universe मतलब अल्लाह ताला, वाहेगुरु, यीशु क्रिस्त, गौतम बुद्ध, शिरडी साई बाबा, जो भी नाम दे दो, माँ दुर्गा, शिव शंकर भगवान, सभी देवी देवताओं जो है इसी universe से आए हैं और यही universe है, ये सब universe के ही, हम सब universe से आए हैं। हम ये पूरा ब्रह्मांड है, सब कुछ universe ही है और universe वही चीज़ें हमें देंगे जो चीज़ें हम, हम जिस लायक है, और उस लायक बनने के लिए हमें अपनी मेहनत करनी पड़ेगी। और एक बात की DF को जितनी मेहनत करनी पड़ रही है स्पिरिचुअलिटी को लेकर, उसी प्रकार से डीएम्स को भी मेहनत करनी है। नॉट ओनली स्पिरिचुअलिटी में, उनको तो इस ये जो कर्म कर्मास है, उनके कर्मास को निपटाना है इस जन्म में। तो कई बार क्या होता है कि चीज़ें हम समझ कर भी नहीं समझ पाती है DF, तो फिर तो DM तो समझ ही नहीं पाएंगे ये सारी चीज़ों को, क्योंकि they are the more logical, कितना भी बोलो they are the more logical. But awakening होने के बाद में जब स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो जाती है और फिर अपने ऊपर काम करने लगते हैं तो वो सुधरने तो लगते हैं। लेकिन ऐसे भी मैंने DF को देखा है, लिटरली ऐसे भी डीएफ्स को मैंने देखा है जो अवेकनिंग भी हो गई है, inner work क्या करना है सब पता है, फिर भी inner work तो करने की दूर की बात, चीटिंग भी करते हैं कुछ लोग। कुछ लोग चीटिंग, कुछ लोग मतलब negetivity के अंतर्गत आके कुछ भी कर सकते हो यार, लेकिन किसी की मतलब ये होता है ना कि कुछ बेसिक चीज़ें होती है कि हम लोग किसी को चीट ना करें, मतलब कोई अपराध ना करे, कोई ऐसी चीज़ ना करे जिससे कि हमारे बैड कर्मास क्रिएट हो। लेकिन यही चीज़ें हम बार-बार देखी हूँ मैंने कई लोगों में कि इतनी अवेकनिंग होने के बाद में DF एक इमोशनल, एक दिल से ले, दिल से काम करने वाली लड़की भी, लड़की, लड़की बोलो या DF बोलो, ठीक है, वो लोग भी ऐसी गलतियाँ कर देते हैं कि जिससे ज़िंदगी में बहुत दर्द देते हो किसी और को, या फिर खुद को, या फिर अपने पार्टनर को, या फिर universe को। ये हो जाता है, ये हो जाता है। लेकिन कोई चीज़ ऐसी होती है जो बैड कर्मास को क्रिएट करती है, वो गलत है, क्योंकि बैड कर्मास हमें क्रिएट नहीं करने हैं किसी भी रूप में। हमें पता है कि क्या सही है क्या गलत है। universe हमें दो रास्ते दिखाते हैं, universe हमें बार-बार एग्ज़ाम लेते हैं, दो रास्ते दिखाते हैं कि हमें कौन से रास्ते से चलना है। बदलाव ज़रूरी है अपने लाइफ में, लेकिन वो बदलाव अच्छी तरह, अच्छा बदलाव होना चाहिए कभी भी लाइफ में, कभी भी लाइफ में अच्छे बदलाव ही होने चाहिए। बुरे बदलाव ये universe को पसंद नहीं है।
लिटरली नहीं पसंद है। अब वो एग्ज़ाम इसलिए तो लेते हैं कि उस लायक आप बन पा रहे हो कि नहीं बन पा रहे हो, जिस तरह से मैं चाहता हूँ आप लोगों को बदलना। अब अच्छे बदलाव में जाते हो या बुरे बदलाव में जाते हो, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप अच्छे बदलाव में जाते हो तो इट्स वेरी बहुत ही अच्छी बात है। अभी कुछ डीएम्स को जो है, जब अवेकनिंग के प्रोसेस में कुछ डीएम्स को ना बैड हैबिट्स होने लग जाती है। बैड हैबिट्स इसीलिए होने लगती है क्योंकि उनके, उनको रास्ता मार्ग नहीं मिलता और लॉजिकल ज़्यादा होते हैं। जब उनको मार्ग और मार्गदर्शन मिलने लगता है तो वो सही रास्ते पे जाते हैं। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ यहाँ पे लव वाइब्रेशन सेंड करो। कई बार भी क्या होता है कि हम लोग हम लोग DF जो होती है, DF ना आ, बहुत अच्छा अपना inner work कर रही होती है, लेकिन कहीं ना कहीं अपने थॉट्स में जाने अनजाने में ही कुछ निगेटिव थॉट्स आ ही जाते हैं। तो उस वक्त आते हैं तो फिर से उसको तुरंत चेंज करना थोड़ा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। तो उसको चेंज करने में थोड़ा सा वक्त ज़रूर लग सकता है आपको, बट उसको चेंज करना बहुत ज़रूरी है। वो अच्छे थॉट्स होने चाहिए, वो पॉजिटिव थॉट्स ही होने चाहिए, इसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। मैं तो यहाँ पे बोल रही हूँ कि जनरल भी लिखना शुरू कर दीजिए। काफ़ी लोग कि अच्छे अच्छे पॉजिटिव पॉइंट्स को लिखना शुरू कर दीजिए अपने पार्टनर के, ठीक है, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. हाँ, लिखना ज़रूरी है। ये मुझे मैसेज मिला universe की तरफ से, तो मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि लिखिए, अच्छे अच्छे पॉइंट्स लिखिए अपने पार्टनर के बारे में। तो अच्छे अच्छे पॉइंट्स खुद में भी ढूंढें, खुद के भी बारे में लिखिए, जो बुरी चीज़ें हैं अपने अंदर उसको सुधारने की कोशिश करें, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और जैसे कि मैंने कहा कि प्रेजेंट को लेकर, मतलब फ्यूचर को लेकर प्रेजेंट में बहुत ज़्यादा टेंशन लेके बैठ जाने से कुछ नहीं होने वाला है। आप अगर dream करते हो, अगर आपका कोई सपना है कि आप दोनों मिलकर कुछ पर्पस करना चाहते हो, आप और आपके पार्टनर, आप बहुत बड़ा कुछ सपना है आपका, तो वो सपना आप देखिए, बिल्कुल अलाउ है वो सपना आप प्रेजेंट में देखिए, लेकिन प्रेजेंट में चिंतित मत होइए फ्यूचर को लेके, क्योंकि मैं सब कुछ ठीक करने वाला हूँ। और अपने एक्सपे एम्ब्रेंस करें, अपने इमोशंस को एम्ब्रेंस करें। ये मुझे लिटरली ये वर्ड्स के रूप में मुझे मिला, तो फिर ये मैसेज आया। उसके बाद में आ, चलो डी कोई भी हो, यदि आपको बार-बार सिर्फ सोखने का काम कर रहा है, बार-बार आपको मतलब हर चीज़ सिर्फ मतलब मतलब ही नहीं बनना है, ये बहुत ज़रूरी है। हम अनकंडीशनल कहाँ हैं, अगर फिर अगर मतलब ही बन रहे हैं तो मतलब ही तो बनना ही नहीं है ना। अगर मतलब ही है वहाँ पे, मतलब है किसी का, अगर वो आ, किसी भी मतलब के लिए आपके पास में आया, universe के पास में आया या आपके पास में कोई इंसान आया जो सिर्फ मतलब के लिए आया है, सिर्फ मतलब है उसके, वहाँ पर अनकंडीशनल लव का है। फिर अनकंडीशनल लव नहीं सीखोगे, अनकंडीशनल नहीं रहोगे तो वो चीज़ें कभी नहीं मिलने वाली है आपको। आपको स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो गई है, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ करनी है, आपको आगे बढ़ना है, universe की तरफ जुड़ना है। तो यहाँ पे कोई मतलब नहीं होना चाहिए हमें कि मुझे इसीलिए inner work करना है कि मेरा DM मुझे मिल जाएगा। वो मिलेंगे, वो ज़रूर मिलेंगे, वो एज अ गिफ्ट आपको मिलेंगे। कोई एक्सपेक्टेशन अभी कोई universe पे ये नहीं रखना है, universe पे भरोसा रखना है कि सब ठीक होने वाला है, क्योंकि मैं universe से जुड़ चुकी हूँ और universe से मैं इसलिए जुड़ी हूँ क्योंकि मुझे universe के साथ अच्छा लगता है, मुझे universe से प्यार है और universe को मुझसे प्यार है। I love universe, I love you so much universe, I love you so much universe. ये वेरी इंपॉर्टेंट। अभी जैसे डीएम्स की भी energy ऐसी ही चल रही है कि वह बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में है। एक्चुअली अभी कंफ्यूजन वाली ये दो दिन रहेगा ऐसा कंफ्यूजन वाला स्टेज कि कोई ठीक से डिसीजन ना ले पाएंगे, और अगर ले आ, कोई कदम उठाएं भी, कोई एक्शन लेंगे भी यदि ये एक दो दिन में, तो वो बहुत ट्रिगरिंग वाला होगा शायद आपके लिए। मैक्सिमम ऐसा मुझे energy पिक हो रहा है कि वो अगर आते भी हैं आपके तरफ तो आपको ट्रिगर देंगे, आ, कुछ बोल देंगे गुस्से में मतलब, लेकिन आपको प्रिपेयर रहना है। अगर आप पहले से प्रिपेयर रहोगे तो आपको उतना हर्ट नहीं होगा। कोई नहीं, ये तो थोड़ा कंफ्यूजन में है पर्सन, इसीलिए ऐसा बोल रहे हैं, ये समझ में आ जाता है अपने को कि। लेकिन आपको एक बात याद रखना है कि आप अगर गलत नहीं हो, आपको खुद को पता है कि आप गलत नहीं हो, तो किसी भी प्रकार से सॉरी फील करने की भी ज़रूरत नहीं है आपसे। हाँ, किसी को सॉरी बोलना गलत नहीं है, लेकिन उसमें ये देखना है कि आगे वाला पर्सन भी हम नहीं समझेगा वो भले ही, लेकिन हमें एक बार सॉरी बोल देना ठीक है। और वो आम, इतना आसान नहीं होता कई बार कि हम किसी को भी सॉरी बोले, ये बहुत डिफ़िकल्ट लगता है हमको खुद को भी कि क्या है ये। लेकिन वो पर्सन के लिए हम सॉरी नहीं बोल रहे हैं, हम खुद के लिए सॉरी बोल रहे हैं और हम रिलीज़ हो जाते हैं उन चीज़ों से, इसीलिए हम सॉरी बोल रहे हैं कि जाओ यार, अपनी लाइफ हंसी से खुशी से ज़िंदगी जी लो, मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। इस तरह से वेरी इंपॉर्टेंट ये चीज़ें कई बार हम मिस कर जाते हैं। होपोनोपोनो भी करना चाहिए, ऑफकोर्स होपोनोपोनो भी वेरी इंपॉर्टेंट, बट दिल से अगर कोई चीज़ नहीं की जा सकती तो करके भी कोई फ़ायदा नहीं। इसीलिए बोला जाता है कि होपोनोपोनो कम से कम ट्वेंटी वन डेज़ करिए, क्योंकि ट्वेंटी वन डेज़ करोगे तो वो अपना अपना जो सबकॉन्शियस माइंड है वो रिप्रोग्रामिंग होगा और वो सच हो जाएगा। लेकिन चीज़ें ये भी इम्पोर्टेंट है कि कहीं बार कहीं लोगों को अलग करने के लिए भी कोशिश की गई, चाहे काफ़ी DF और DM को अलग करने के लिए बहुत सारे लोगों ने ट्राई किया, लेकिन ये ये थ्री डी वाली टेम्परेरी क्वेश्चन प्रॉब्लम है। कोई आ, कोई DF अगर मैरिड है या फिर DM मैरिड है या वो हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, ये सब चीज़ें इज़ नॉट, ये एज में डिफरेंस, ये सारी चीज़ें मायने ही नहीं रखती है। universe का डायरेक्ट मैसेजेस है आपके लिए, ये सारी चीज़ें मायने ही नहीं रखती है कि एज क्या है, आप दोनों के बीच में एज कितना डिफरेंस है, कौन बड़ा है कौन छोटा है, या ये ये जाति धर्म ये सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट नहीं रखती। यही चीज़ों को ले लेके सोच सोच के, मैरिड अनमैरिड ये सोच सोच के ही आप खुद अपने जर्नी को डिले कर रहे होते हो। वो DM की तरफ से भी हो सकता है और DF की तरफ से भी हो सकता है। तो इसीलिए तो हायर कॉन्शियसनेस से बार बार ये इतना आसान जर्नी इसीलिए नहीं बोला जाता है ना, क्योंकि यहाँ पे पूरे पूरे रीति रिवाज जो है हमारे जो पूर्वजों के द्वारा आए हैं उन सारे चीज़ों को हील करना होता है। जंग जो हमारा डीएनए है जिनकी जिस जमा हो गया है जो हमारे पूर्वजों के थ्रू आया उसको भी हील करना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे इसीलिए हमें हायर कॉन्शियसनेस से भी अपने पार्टनर से कम्युनिकेट करके उनको समझाने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि डायरेक्टली वो तो समझने के लिए तैयार नहीं है। वो उन्होंने तो एक तो ब्लॉक करके रखा होगा या फिर अनब्लॉक भी होंगे आप तो वो समझने के लिए तैयार नहीं है, आपको समझाने की कोशिश करोगे तो ये सब सोल लेवल पे ही पॉसिबल हो जाती है। और सोल लेवल पे भी समझाना भी बहुत मुश्किल हो जाता है कई बार कि अरे यार, मतलब वो क्या होता है कि हम विश्वास के साथ करें और दिल से करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक कि हम दिल से या विश्वास के साथ नहीं करेंगे, इंटरेस्ट के साथ हम अपना inner work नहीं करेंगे, तो कोई भी चीज़ पॉसिबल ही नहीं हो सकती। DM की ऐसी energy चल रही है कि मुझे चाहिए DF, लेकिन फिर भी कंफ्यूजन में है ये सारे लॉजिकल माइंड को लेकर कि कैसे पॉसिबल होगा, या फिर DF भी इस चीज़ को लॉजिकली मिरर कर रही हैं इन चीज़ों को कि DM कैसे मतलब पा, पाने की जो चाहत है वो पॉसिबल ही नहीं है अभी प्रेजेंट में, भले ही लग रहा है, बट आप अगर विश्वास के साथ और इंटरेस्ट के साथ में डे ड्रीमिंग ड्रीमिंग जिसको आप dream नहीं बोलेंगे, एक्चुअली आप meditation में विजुअलाइजेशन जब करते हो तो वो चीज़ें रियलिटी में दिल से इंटरेस्ट के साथ खुद में प्रेजेंट में रहकर विश्वास के साथ करना होता है, वही चीज़ रिपीट होती है अपने लाइफ में। तो ये DM ऐसा चाहते हैं कि वो पाए, और आपके लिए ये गाना भी मुझे परसों के दिन DM की तरफ से आया कि मुस्कुराना भी तुझी से सीखा है, दिल लगाने का तरीका तू ही है, ऐसा सम और आजकल की energy के अनुसार डीएम्स जब बहुत कंफ्यूजन में भी है, लेकिन साथ ही साथ उनके दिल में ये भी आवाज़ आ रही है कि मैंने मुस्कुराना भी तुम ही से सीखा है, दिल लगाने का तरीका तू ही है। तो इस तरह से उनके दिल में बहुत ही मेन पोर्शन जो है ये वाला है, हे मेरे हम सफ़र एक तेरा इंतज़ार। मैंने लिरिक्स लिख लेना चाहिए था, है ना? हाँ। सुन मेरे हम सफ़र, क्या तुझे इतनी सी भी खबर कि तेरी सांस चलती जिधर, रहूँगा बस वही उम्र भर, रहूँगा बस वही उम्र भर, ज़िंदगी। ये आ, मतलब ये गाना आप अच्छे से सुनना, इसमें हर एक वर्ड जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने है मेरे हमसफ़र वो दूसरा गाना है एक्चुअली। ये जो है मैं ये जो गाना है इसमें जो मेन वर्ड्स जो हैं वो वो ये है कि मतलब जिस जितनी हँसी ये मुलाकातें, हाँ, जितनी हँसी ये मुलाकातें हैं उससे भी प्यारी तेरी बातें हैं, बातों में तेरे जो वो जाए खो जाए हैं। हाँ, तो ऐसा गाना है। और उसमें से जो हंसना जो है ना आपसे सीखा है, ये सबसे मेन पॉइंट है, क्योंकि ये मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सुनाई दिया। हंसना भी तुझी से सीखा है ये वाला जो पोर्शन है, इसको अच्छे से सुनना, ठीक है। तो ये गाने का डिकोड मैं और अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करती हूँ इस वीडियो। मैं इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहती हूँ, बट आपको सुन सुनाती हूँ। सुन मेरे हम सफ़र, क्या तुझे इतनी सी भी खबर, जलीमा तेरे इश्क में मैं हो गई है कमाली, ये ऐसा कुछ गाना है। तो आप ये गाना सुनिए। चुपके से आए तूने दिल में समा के तूने, ऐसा कुछ गाना है। तो ये गाने का जो मीनिंग है कि मतलब हर चीज़ मैंने तुमसे ही सीखी है, तुम्हारी बातें बहुत अच्छी लगती है, तुम्हारी हर चीज़ उनको याद आ रही है। वो आपको दूर भी नहीं करना चाहते हैं, बिल्कुल भी आपसे दूर रहना ही नहीं चाहते हैं, लिटरली बिल्कुल भी दूर नहीं रहना चाहते हैं। बट क्या करें, ईगो भी बीच बीच में आ जाता है, बीच बीच में ईगो बहुत है, है ना। अब कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं होती है DF भी, DM भी कुछ बताने के लिए इमोशनली अपने एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, तो थ्रोट चक्रा थोड़ा डिसबैलेंस हो रहा है इस बीच में, तो थ्रोट चक्रा को बैलेंस करने की फिर से ज़रूरत है आप लोगों को, अपने साथ साथ अपने पार्टनर का भी, ठीक है। आई थिंक कि आप लोगों को ये गाना सुन के, वैसे सरल है, आसान है, दिल की बात उनकी आप समझ जाओगे, है ना। ओके, तो मैं बहुत लंबा वीडियो नहीं बनाना चाहती हूँ। Bye bye, take care everyone, bye, love you so much, love you, love you, love you so much.